हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल होनर होना चाहिए पर तो यहाँ पर लगाना है साडी में बॉडर तो साडी में बॉडर लगाने के लिए ये लिए है जो की उनिफार्म की साडी है और यह लिया है इसके लिए ग्रे कलर का वौडर तो वौडरर यहां पर बना बनाया नहीं है कप्डे में से कटिंग करके 3 इंच चौड़ी पट्टि कटिंग की है जिसको के साड़ी में करीब 9 इंच की पट्टि यानि 9 इंच का बॉड़र पूरा लगजाएगा तो ये 9 इंच मेजर करके पट्टि को तयार कर लिया है अब यहाँ पर इसको fold करना है one side से तो एक तरफ से इसको थोड़ा सा fold कर लिया है और आपको जितनी भी चोड़ाई रखनी हो उस तरीके से रख सकते हैं यहाँ पर पदला ही रखना था water को तो सिर्फ तीन इंच की ही चोड़ाई लिया है तो इस तरीके से इस पूरी पटी को ऐसे ही fold कर लिया है इसी तरीके से देखी कि नहीं फिंसिंग से यहाँ पर fold किया है और यह साड़ी उल्टी साइट से और पटी को भी उल्टा ही रखना है और आधा इंच के मार्जन से या 0.2 इंच के मार्जन से यहाँ पर सिलाई लगानी है तो अगर आपने अभी तक हमा बॉर्डर को लगाना शुरू करना चाहिए यहाँ पूरे बॉर्डर को इसी तरीके से अटेच कर लेना है साड़ी किनारी किनारी से अब यहाँ पर पूरी पट्टी को अब यहाँ पर पूरे बॉर्डर को साड़ी में इस तरीके से लगा लिया है अब आएंगी विल्कुल उसी जगह पर जहां से बॉर्डर को लगाना सुरू किया था तो यह इस तरीके से फोल्ड करना है और एक सिलाई साड़ी के उपर चलानी है पिल्कुल पॉर्डर की कपड़े को दबाते हुए यहाँ पर साड़ी के उपर से एक सिलाई चलानी है और अब इस तरीके से इसको उपर की तरफ फोल्ड करना है और उपर से शिलाई लगाना है साड़ी का कपड़ा चोड़ेट है तो जोलना आए इस तरीके से हलके हाथ से किसी भी कपड़े को भीजने नहीं देना है और हलके हाथ से यहाँ पर सिलाई को लगाना है यह आ गया यहाँ पर कोना कोने को देखिए इस तरीके से सीधा कपड़े को करके और इस तरीके से फोल्ड करना है जिससे कि एकदम से अच्छा कोना बनके तियार होगा और अब इस कपड़े पर भी एक सिलाई लगा देनी है यहाँ पर लॉट कर भी बिल्कुल इसी तरीके से एक सिलाई लगानी है और एक्स्ट्रा दागों को कटिंग करके निकाल दिया है तो बिल्कुल इसी तरीके से पूरे बॉर्डर को लगाना है देखिए कितना अच्छा कोना बनके तयार हुआ है तो देखिए यहाँ पर बॉर्डर को लगा के तयार कर लिया है जो फोल्ड करने में सिलाई लगाई थी उस सिलाई को धेड़ देना है यहाँ पर कच्छी सिलाई थी तो देखिए कितनी फेंसिंग से यहाँ पर पूरी साड़ी पर हमने बॉर्डर को लगा लिया है तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे तो भी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई